नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल के ऊपर दोस्तों। तो दोस्तों यार आज की इस वीडियो में यार हम बात करने वाले हैं headshot percentage के बारे में कि आखिरकार ये क्या चीज़ होती है, कैसे कैलकुलेट होती है और इसका इफेक्ट क्या पड़ता है आपके स्टैट्स के ऊपर। सब चीज़ें जो हैं आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे यार, तो पूरी वीडियो देखते रहिएगा ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन पता लग सके और आखिरकार यार ये चीज़ क्या है वो भी पता लग सके। तो दोस्तों यार मैं आप सबको बताना चाहता हूँ, जब जब भी यार आपके पबजी को कोई स्टैटिस्टिक्स खोल के देखता है, स्टैट्स खोल के देखता है, तो यार उधर उसे यार headshot percentage दिखती है, एवरेज डैमेज दिखती है, आपकी केडी रेशियो दिखती है, मैच स्प्लिट दिखता है, मतलब ऑलमोस्ट सब कुछ आपका दिख ही जाता है। तो यार उसमें एक चीज़ होती है headshot percentage, ठीक है, जो कि मैंने अभी बात की आपके आपसे, ठीक है, उसके बारे में। तो यार ये होता क्या है और इसका मतलब क्या इफेक्ट होता है उसके बारे में हम बात करते हैं सबसे पहले। तो दोस्तों देखो यार, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि यह headshot percentage होता क्या है। तो दोस्तों ये बेसिकली होता है कि आप कितने मतलब चांसेस होते हैं आपके मैच में headshot लगाने के, मतलब कितने परसेंट आपके चांसेस हैं कि आप एक मैच में जब किल करते हो तो headshot लगाते हो। तो यार सबसे पहले देखते हैं कि ये कैलकुलेट कैसे होती है। तो दोस्तों ये केडी जैसा कैलकुलेट नहीं होती है, इसका थोड़ा अलग प्रोसीजर होता है। जहां तक मुझे पता है, शायद हो सकता है मेरा अंदाज़ा गलत भी हो, पर जहां तक मैंने रिसर्च की है इसके बारे में और जहां तक मुझे पढ़ा है, मैंने इसके बारे में पढ़ा है, तो यार इसका होता है कि आप कितने हेडशॉट्स लगाते हो डिवाइडेड बाय आप कितने किल्स करते हो। मतलब अगर आपने तीन बंदे मारे और मतलब आपने एक headshot मारा उनमें से, तो वो डिवाइड होगा कि आपने एक मैच में एक headshot मारा डिवाइडेड बाय आपने तीन किल किए। तो यार इस बेसिस पे ये जो है पूरी कैलकुलेट होती है आपकी headshot percentage और वही आपकी pubg mobile में रिफ्लेक्ट होती है। तो इसका मतलब साफ साफ ये बनता है, अगर आप सारे किल जो है headshot से करते हो, मतलब जब भी आप कोई बंदा मारते हो तो आप अगर वो headshot से मारते हो तो यार आपकी जो headshot percentage है वो बढ़ेगी आराम से। आपकी pubg mobile की जो स्टैट्स होंगी उसमें आपकी जो स्टैट्स है वो बढ़िया headshot percentage दिखाएगी। और यार अगर बढ़िया headshot percentage होगी तो यार जो बंदा आपकी स्टैट्स देखने आएगा यार वो भी सोचेगा कि हाँ बंदा काफ़ी अच्छा खेलता है क्योंकि उसकी headshot percentage काफ़ी ज़्यादा है। तो दोस्तों इसके अलावा मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ यार, ये जो headshot percentage होती है यार, ये मतलब काफ़ी आप जो स्नाइपर प्ले करते हैं रोल बंदे उनकी तो ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि यार स्प्रे मारते वक्त मेरे ख्याल से थोड़े कम हेडशॉट्स लगते हैं, पर जो स्नाइपर वाले बंदे होते हैं जो मतलब जिनका मेन रोल टीम में स्नाइपिंग का होता है, तो यार अगर आप कोई स्नाइपर चूज़ कर रहे हो तो आप ये ध्यान में ज़रूर रखना कि उस बंदे की headshot percentage ज़्यादा है, क्योंकि कभी अगर आप बोल्ट एक्शन स्नाइपर किसी को देते हो तो यार उसमें आप यही सोचते हो कि वो बंदा आपको एक बुलेट में एक जो है नॉक करके देगा, तो यार फिर आप रश आराम से कर पाओगे। तो दोस्तों अब इसमें एक चीज़ आ जाती है कि हम जब बंदा नॉक करते हैं तो क्या वो भी headshot percentage में काउंट होती है, क्योंकि आप सबको पता होगा आप हेड मार के बंदा नॉक कर देते हो, पर उसके बाद अगर वो रिवाइव हो जाता है तो कई लोगों के दिमाग में ये भी क्वेश्चन होगा कि भाई जब हम किसी को हेड मार के नॉक करते हैं तो क्या वो हमारी headshot percentage में काउंट होती है। तो दोस्तों मेरे ख्याल से ये चीज़ काउंट नहीं होती है, क्योंकि मैंने इसके बारे में काफ़ी रिसर्च करने की कोशिश की और पता लगाने की कोशिश की आखिरकार जब हम बंदा नॉक करते हैं तो क्या वो हमारी headshot परसेंटेज में काउंट होता है। पर दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है यार, आप ये आपकी जो headshot परसेंटेज है वो सिर्फ तभी काउंट होगी जब आप बंदा headshot से किल करोगे, या तो अगर आप नॉक कर देते हो उसके बाद आप किल करते हो, ठीक है, तो headshot से नॉक करके किल करते हो तब भी आपकी वो जो है परसेंटेज काउंट होगी। तो यार जैसे कि मैंने आपको बताया, जितने आप headshot मारते हो डिवाइडेड बाय आप जितने किल करते हो एक गेम में, वो उससे डिवाइड करके आपकी headshot परसेंटेज निकल आती है, ठीक है, मतलब उसे मल्टीप्लाई करके हंड्रेड से आपकी headshot परसेंटेज आराम से निकल आती है। तो यार इसी को आपके आपने दिमाग में रख के आगे से गेम खेलनी है अगर आपने headshot परसेंटेज अपनी बढ़ानी है। हालांकि headshot परसेंटेज इतना मैटर नहीं करती, ज़्यादातर ये मेरे ख्याल से जो स्नाइपर चलाते हैं बंदे उनके लिए ही मैटर करती है। पर तब भी अगर आप अपनी स्टैट्स को अच्छा दिखाना चाहते हो, दूसरे बंदों को अच्छा दिखाना चाहते हो कि भाई मैं बहुत अच्छा खेलता हूँ और मेरी स्टैट्स मतलब एक तरह मेंटेन रखना चाहते हो, अगर आप कोई रेप्यूटेड क्लैन ज्वाइन करना चाहते हो तो यार वो तो सारी चीज़ें देखते हैं आपकी हेडशॉट्स वगैरह, तो यार तब आप ये काम आ सकती है आपकी headshot परसेंटेज। और अगर आप मेंटेन करना चाहो तो यार मुझे लगता है मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है कि कैसे कैसे सारा प्रोसीजर होता है और कैसे आप इसे मेंटेन कर सकते हो। तो यार बाकी अगर आपका कोई भी डाउट है यार तो आप मुझे comment सेक्शन में पूछ सकते हो यार, मैं पूरी कोशिश करूंगा उनका रिप्लाई करने की। तो यार अगर किसी को और कुछ ज़्यादा पता है headshot परसेंटेज के बारे में जो कि मेरे से इस वीडियो में छूट गया तो comment सेक्शन में बता दीजिएगा, ताकि दूसरे लोगों को भी जो है उस जानकारी के बारे में पता लग सके। तो यार मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।